गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज थर्ड स्टैंडर्ड में किसका पेपर है? हिंदी का। तो देखते हैं हम आपको पेपर कैसे लिखना है। ठीक है? कितने मार्क्स का पेपर है? फिफ्टी मार्क्स का। फिफ्टी मार्क्स में कितने आवर्स होते हैं? टू आवर्स तो देखते हैं। आपके पेपर में देखते हैं। फर्स्ट क्या है? स्टूडेंट नेम फिर standard section roll number subject exam date day और सबमिशन डेट अब आपके पेपर में स्टूडेंट नेम तो लिखा हुआ है रोल नंबर भी लिखा हुआ है स्टैंडर्ड सब्जेक्ट वो सब तो लिखा हुआ ही है। तो आज कौन सा पेपर है आपका? हिंदी का। कौन सी डेट? ट्वेंटी थ्री मार्च और ट्यूसडे। तो देखते हैं हम आगे पेपर में क्या है। क्वेश्चन नंबर वन, अ, कोष्टक से सही शब्द चुनकर चित्र के सामने लिखो। क्या है कि ये जो ब्रैकेट दिया है, ब्रैकेट में से आपको जो राइट नेम है इस पिक्चर का वो आपको यहाँ से लेना है और यहाँ पे ब्लैंक में लिखना है। कितने मार्क्स है? फोर मार्क्स। और हमारे पास पिक्चर कितनी है? One two three four five six seven और एट। तो एट पिक्चर है और हमारे पास मार्क्स कितने? चार है। मतलब कि आधा मार्क्स इसका और आधा मार्क्स इसका, मतलब कि दो चित्र का एक मार्क्स है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर वन का बी क्या है? काव्य पंक्तियाँ पूर्ण करो। आठ मार्क्स। काव्य पंक्तियाँ, पोएम जो है आपको कंप्लीट करनी है। पोएम कंप्लीट करनी है तो हमारे पास कितनी पोएम है? वन टू थ्री और फोर। फोर पोएम है और एट मार्क्स है, मतलब एक पोएम का दो मार्क्स है। क्वेश्चन नंबर वन क, सही विकल्प चुनकर खाली जगह पूर्ण करो। सात मार्क्स। क्या कि विकल्प जो है एमसीक्यू है, यहाँ पे आपको दिया है ऑप्शन, दो ऑप्शन दिए ब्रैकेट में, वो देखने और यहाँ पे ब्लैंक जो है वो फिल करनी है। तो दो है, उसमें से जो भी आंसर आता है वो आपको यहाँ पे लिखना है। तो ऐसे हमारे पास कितनी ब्लैंक है? One two three four five six और सेवन। सेवन है यहाँ पे आपके पेपर में, ये जो है वो सिक्स नंबर की है और ये सेवन नंबर की है, शायद प्रिंटिंग मिस्टेक है। तो सेवन ब्लैंक है और सेवन मार्क्स है, तो आपको फिल करनी है। क्वेश्चन नंबर टू, सही विधान के सामने सही और गलत विधान के सामने गलत का चिन्ह कीजिए। सात मार्क्स। कितने मार्क्स? सात मार्क्स। कितने हमारे पास है sentence? One two three four five six और सेवन। ट्रू और फॉल्स है, जो ट्रू है उसके सामने ट्रू का मार्क करना है और जो फॉल्स है उसके सामने फॉल्स का मार्क करना है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर थ्री, प्रश्नों के उत्तर लिखिए। आंसर टू फॉलोइंग क्वेश्चंस। कितने मार्क्स का है? सिक्स मार्क्स। और हमारे पास क्वेश्चन कितने हैं? One two three four five six. कितने? सिक्स क्वेश्चन है और सिक्स मार्क्स है। एक क्वेश्चन का एक marks. Next question number four, सूचना अनुसार लिखिए, मतलब कि जो आपको इंस्ट्रक्शन दिए है उसके वाइज आपको लिखना है। उसमें देखते हैं फर्स्ट, गुजराती नाम लिखिए। यहाँ पे आपको नाम दिए हैं तो सबका आपको गुजराती में यहाँ पे नाम लिखना है, फिल करना है। तो कितने मार्क्स है उसके? तीन मार्क्स। हमारे पास ब्लैंक कितनी है? वन टू और थ्री। सेकंड, हिंदी नाम लिखिए। उसमें क्या करना है, आपको गुजराती नेम दिया है उसका आपको हिंदी में नेम लिखना है। तो यहाँ पे कितने मार्क्स दिए? तीन। और हमारे पास ब्लैंक कितनी है? वन टू और थ्री। क्वेश्चन नंबर थ्री, संख्याओं को शब्दों में लिखिए। ये जो फिगर्स दिए उसको आपको किसमें लिखना है? वर्ड्स में। तो आपको क्या करना है कि यह देखना है और यहाँ पे लिख देना है। कितने मार्क्स है? यहाँ पे तीन है और यहाँ पे आपको कितनी ब्लैंक दी है? वन टू और थ्री। क्वेश्चन नंबर फोर, विरुद्धार्थी शब्द लिखिए, ऑपोजिट वर्ड्स लिखिए। कितने आपको दिए? वन टू और थ्री। और यहाँ पे मार्क्स कितने हैं? थ्री। क्वेश्चन नंबर फाइव, प्रत्येक वाक्य के सामने अच्छा या बुरा लिखो। ये जो सेंटेंस है उसके सामने आपको क्या लिखना है? अच्छा या बुरा, वो सेंटेंस जैसा है वैसा लिखना है। तो कितने मार्क्स दिए? थ्री। और हमारे पास ब्लैंक कितनी है? वन टू और three. And last question number six, अनुलेखन करो। आपको यहाँ पे देखना है और सेम यहाँ पे लिखना है। जो सेंटेंस आपको यहाँ पे दिए हैं तीन, वो तीनों के तीनों सेंटेंस यहाँ पे आपको लिख देने हैं। कितने मार्क्स है उसके? तीन marks. Best of luck students.